हालो फ्रेंड्स साजबूम का ठाबा में आपका हार्दिक स्वागत आज हम फिर आए है एक नई से रेसिपी के साथ जिसका नाम है ड्रम स्टिक की सबजी को नए तरीके से और बिल्कुल सरल तरीके से बनाने वाले हैं तो चलिए बनाते हैं ड्रम्स्टिक की सबजी के देखे चार सुर्जन की फली ये ड्रम श्टिक जो भी आप बोलते हम उसको लिया है और इसको क्या किया है Division यम्हकों keeping पहले साइट का निकाल देंगे और इसके ऐसे लंबाई में दो टुकड़े हम कर देंगे यह हम निकाल दिया अभी चाकू की साय तासी है चम्म से जहां तक उसके चम्म से करना चाहिए इसके अंदर का जो मगज रहता है वो सारा निकाल दें अंश hettymen में चाख की साय और इसके बढ़ हम में नीकलने में को कोई डोन निकालने में तो आप चम्म से निकालनें आराम हम की सब्सक्रिक्साएना में में ano यह जो देखिए मैंने एक फली का निकाले इस तरह से तीन और फली क्यां अंदर का यह भाग जो मगज हो निकाल देंगे यह देखिए मैंने जो डॉम स्टिक का या अंदर का निकाला हुआता है इसको हम थोड़ा सा बारी कट कर लेंगे क्यों पिया भी बड़ा-बड़ा है इसके साथ ही मैंने 3 हरी मिर्च लिया है और 8-10 कड़ी पत्ता के कड़ी पत्त लिया है इसके साथ ही यह इतने बड़े एक चोटा प्याज में कट करके एकदम बारे कट करके सांथ में लूँए है तो अभी मैं इसको कट कर लेति उह कि विआने मैंने के अजने कट कर लिया है और डमस्टिक के अंदर का मौगश्ता इसको भी कट कर लिया है अभी में एक कप घीला जो कच्चा नार्यग उसको मैं एक के रखा हूआ है, उसको में ले लूँगी और अब इन सब को हम मिक्स कर लेंगे उआं अब इसमें एक टीशपून नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसको तड़का लगाएंगे मैंने पैन में एक टेबल स्पून तेल दिया है उसमें जीरा डाल दिया है आधा चमच और वन फोर चमच हींग डाला है तड़का अच्छे से तयार हो जाएगा उसके बाद हम सब्जी को डाल देंगे सब्जी का ओरिजिनल कलर आपको इसमें दिखाए देगा क्योंकि उसमें और कोई कलर नहीं डाला हुआ है इस सब्जी बड़ी बनाना आसाल है इसमें मिर्च और नमक खारी मिर्च मैंने तीन डाली है तो आप तोड़ी जादा भी डाल सकते हैं और नमक भी अपने हिसाब से डाल दें अब हम इसे धग देंगे और दो मिनुट के बाद देखेंगे दो मेरिट हो चुकिए हैं अब हम ढखन कोल कर देखें आहां मस्त खुशबू आ रहे है और सब्जी बिल्कुल अच्छे से बन चुकी है तो आम हम इसे बॉल में निकाल लेंगे इलाके अच्छे से और इक बॉल में निकाल लेंगे इसमें मैंने एक चमच थोड़ा पानी स्पिंकल किया था थोड़ी सुक्यू-सुक्य नहों इसलिए तो बोल में निकाल लेंगे हमने बोल में निकाल लिया है सबजी बहुत सुन्दर लग रही है और टेस्टी भी होगी निश्चेत रूप से तो आप भी बनाइए और आपको कैसी लगती आप कमेंड कीजिए और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल में मत भूलिए तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपिके साथ तब तक के लिए धन्यवाद घर पर रहें सेफ रहें तो